नमस्कार। देश के सात प्रमुख शहरों में अक्टूबर के दौरान सभी श्रेणियों की इमारतों में रेंट पर ऑफिस स्पेस की कुल मांग सालाना आधार पर 21 फीसदी घटकर सड़सठ लाख वर्ग फुट रह गई। लेकिन आपके पसंदीदा कार्यक्रम MoneyTime की मांग लगातार बढ़ रही है। मैं हूं वरुण, स्वागत है आपका Money9 पर, जहां मिलती हैं आपको जेब और जिंदगी से जुड़ी खास खबरें। चलिए शुरू करते हैं खबरों का आज का सफर। नौकरियों पर मंडरा रहा है भारी संकट। गूगल के बाद अब एक और कंपनी ने छंटनी का ऐलान किया है। IT, take और ई कॉमर्स सेक्टर से जुड़ी कंपनियों में नौकरियों पर छंटनी का संकट लगातार गहराता जा रहा है। मेटा, ट्विटर, अमेजन और गूगल के बाद अब दिग्गज पर्सनल कंप्यूटर व लैपटॉप बनाने वाली कंपनी एचपी ने भी छंटनी का ऐलान कर दिया है। कंपनी ने कहा कि बारह फीसदी वर्कफोर्स घटाने की तैयारी चल रही है। मंदी आने की आशंका के चलते ग्लोबल लेवल पर दिग्गज कंपनियों में भी नौकरियों पर खतरा हो गया है। एचपी इंक ने कहा, वित्त वर्ष 2025 के अंत तक 6000 नौकरियों में कटौती की आशंका है। पर्सनल कंप्यूटर और लैपटॉप की बिक्री घटने से ग्रोथ में गिरावट के चलते कंपनी अपने खर्च को कम करने पर जोर दे रही है। दुनिया भर में आ रही मंदी के बीच भारत के लिए एक राहत भरी खबर आई है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी OECD ने अपनी ताजा आर्थिक परिदृश्य रिपोर्ट में कहा कि ग्लोबल लेवल पर मंदी के बीच भारत चालू वित्त वर्ष में 6.6 फीसदी की आर्थिक वृद्धि दर के साथ एशिया में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक रहेगा। ग्लोबल मांग में गिरावट और महंगाई को काबू करने के लिए आक्रामक मौद्रिक नीति के बावजूद भारत 2022-23 में सऊदी अरब से एक स्थान पीछे जी ट्वेंटी देशों में दूसरी सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था बनने के लिए तैयार है। रिपोर्ट में कहा गया है कि निर्यात और घरेलू मांग में वृद्धि के नरम होने के कारण वित्त वर्ष 2023-24 में भारत की जीडीपी की वृद्धि धीमी होकर 5.7% रह जाएगी। हालांकि यह तब भी चीन और सऊदी अरब समेत कई अन्य जी ट्वेंटी अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में अधिक तेजी से बढ़ रही है। सुरक्षित और सुनिश्चित रिटर्न के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट का सहारा लेने वालों के लिए हमारी अगली खबर है। कोटक महिंद्रा बैंक ने 2 करोड़ रुपए से कम वाली FD पर इंटरेस्ट रेट में 20 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी कर दी है। नई ब्याज दरें 23 नवंबर से लागू हो चुकी हैं और 7 दिन से लेकर 10 साल वाली FD पर बैंक अब 2.75% से लेकर 6.20% तक का ब्याज देगा। वरिष्ठ नागरिकों को 3.25% से लेकर 6.70% तक का ब्याज मिलेगा। बैंक अपनी FD पर इंटरेस्ट अमाउंट का भुगतान क्यूमुलेटिव मंथली या क्वार्टरली हासिल करने का ऑप्शन भी दे रहा है। इतना ही नहीं, बैंक अपने ग्राहकों को FD से पार्शियल या प्रीमेच्योर निकासी की भी अनुमति देता है। इंडसइंड बैंक भी कर रहा है 2 साल की FD पर 8% तक का ब्याज।
प्राइवेट सेक्टर के प्रमुख बैंक इंडस इंड बैंक ने भी दो करोड़ रुपए तक वाले FD पर इंटरेस्ट रेट को रिवाइज कर दिया है। बैंक अब सात दिन से लेकर इकसठ महीने वाली FD पर अब साढ़े तीन फीसदी से लेकर साढ़े छह फीसदी तक का ब्याज दे रहा है। वहीं सीनियर सिटीजन को चार दशमलव दो पाँच फीसदी से लेकर सात दशमलव दो पाँच फीसदी तक का ब्याज ऑफर किया जा रहा है। बैंक दो साल से लेकर दो साल और एक महीने में मैच्योर होने वाली FD पर सबसे ज़्यादा सात दशमलव दो पाँच फीसदी ब्याज की पेशकश कर रहा है, जबकि सीनियर सिटीजन को आठ फीसदी ब्याज दिया जा रहा है। नैनीताल बैंक ने लॉन्च की एक special FD. Nainital bank limited अपनी सौवीं वर्षगांठ मना रहा है। इस उपलक्ष्य में बैंक ने एक special FD scheme Naini Shatabdi plus deposit scheme launch की है। इसके अलावा बैंक ने विभिन्न अवधि वाली FD पर इंटरेस्ट रेट में भी बढ़ोतरी की है। बैंक अब सात दिन से लेकर दस साल वाली FD पर तीन दशमलव दो पाँच फीसदी से लेकर पाँच दशमलव तीन पाँच फीसदी तक का ब्याज देगा। शादी-विवाह के सीजन में सोना खरीदने वालों के लिए अब खुशखबरी है। ग्लोबल बाजारों में बहुमूल्य धातुओं की कीमतों में गिरावट के बीच दिल्ली सराफा बाजार में बुधवार को सोना चालीस रुपये टूट कर बावन हजार सात सौ बानवे रुपये प्रति दस ग्राम पर आ गया। सोने के उलट चांदी की कीमत एक सौ दस रुपये चढ़कर बासठ हजार छप्पन रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना गिरकर एक हजार सात सौ पैंतालीस डॉलर प्रति औंस और चांदी बिना किसी घट बढ़ के इक्कीस दशमलव दो सात डॉलर प्रति औंस पर कारोबार कर रही थी। निवेशक अभी अमेरिकी फेडरल रिजर्व की बैठक के ब्यौरे का इंतजार कर रहे हैं, इसलिए सोने की मांग कमजोर पड़ गई है और यही वजह है कि इसकी कीमतों में हल्की नरमी आई है। अब अगली खबर विदेश यात्रा करने वालों के लिए है। टाटा ग्रुप की एयरलाइन एयर इंडिया अगले वर्ष फरवरी से मुंबई से न्यूयॉर्क, पेरिस और फ्रैंकफर्ट के लिए नई उड़ान सेवा शुरू करेगी। कंपनी ने बताया कि दिल्ली से कोपनहेगन, मिलान और वियना के बीच सीधी उड़ानें भी बहाल की जाएंगी। इसके अलावा मुंबई न्यूयॉर्क दैनिक सेवा भी अगले वर्ष चौदह फरवरी से शुरू हो जाएगी। एयर इंडिया पट्टे पर लिए नए विमानों और पुराने विमानों की सेवा में बहाली के जरिए अपने बेड़े में लगातार विस्तार कर रही है। एयरलाइन ने कहा कि मुंबई न्यूयॉर्क सेवा दिल्ली से न्यूयॉर्क की दैनिक मौजूदा सेवा के अतिरिक्त होगी। इसके साथ ही एयर इंडिया की भारत से अमेरिका के बीच सीधी उड़ान सेवा की संख्या बढ़कर सैंतालीस प्रति सप्ताह हो जाएगी। अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट फ्लिपकार्ट के रिवार्ड प्रोग्राम के मेंबर हैं तो ये खबर आपके लिए है। एक्सिस बैंक ने फ्लिपकार्ट के साथ मिलकर सुपर एलाइड क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है। इस क्रेडिट कार्ड के एक्टिवेशन पर 500 फ्लिपकार्ट सुपर कॉइन दिए जाएंगे। इसके अलावा इस क्रेडिट कार्ड से किए जाने वाले हर ट्रांजैक्शन पर चार गुना ज्यादा सुपर कॉइन मिलेंगे। मिंत्रा, क्लियर ट्रिप जैसे अन्य ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर भी इस क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करने पर यूजर्स को अन्य बेनिफिट मिलेंगे। एक्सिस बैंक का दावा है कि सुपर एलाइट क्रेडिट कार्ड के साथ यूजर्स को एक साल में कुल बीस हजार रुपए का बेनिफिट होगा। आईपीओ बाजार में और तेज होगी हलचल, क्योंकि बाजार नियामक सेबी ने प्रोटीन ईगॉव टेक्नोलॉजीज और बालाजी स्पेशलिटी केमिकल्स को आईपीओ के जरिए धन जुटाने के लिए मंजूरी दे दी है।
बालाजी स्पेशलिटी केमिकल्स के आईपीओ में 250 करोड़ रुपए तक के नए शेयर जारी किए जाएंगे। प्रोटीन ईगॉव टेक्नोलॉजीज की आईपीओ के तहत 1.2 करोड़ इक्विटी शेयरों की बिक्री पेशकश लाने का प्रस्ताव है। दोनों कंपनियों के शेयरों को बीएसई और एनएसई पर लिस्ट कराया जाएगा। और आज की आखिरी खबर उन निवेशकों के लिए जो करना चाहते हैं शेयर बाजार से कमाई। कृषि रसायन बनाने वाली कंपनी धर्मज क्रॉप गार्ड ने अपने दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए के आईपीओ के लिए मूल्य दायरा 216 से दो सौ सैंतीस रुपए प्रति शेयर तय किया है। कंपनी का आईपीओ 28 नवंबर को खुलेगा और 30 नवंबर को बंद होगा। आईपीओ के तहत 216 करोड़ रुपए तक के नए शेयर जारी किए जाएंगे। अहमदाबाद की इस कंपनी को आईपीओ से दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए मिलने की उम्मीद है। आज का सफर यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है आपको हमारा ये कार्यक्रम जरूर पसंद आया होगा। अगर आप रोज इस तरह काम की खबरें देखना और सुनना पसंद करते हैं, ऐसा चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, अपनी पसंद और नापसंद बताने के लिए जो नीचे कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट ज़रूर करें। अगर आप Money9 के तमाम खास कार्यक्रम देखना चाहते हैं तो Money9 के ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें। अब आपसे मुलाकात होगी कल यानी गुरुवार को। तब तक के लिए शुभ रात्रि।